बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने Pak study के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 500 क्वेश्चन की प्लेलिस्ट का आगाज़ किया हुआ है। तो गाइस दो पार्ट आप लोगों के साथ ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें वन से लेकर 150 तक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। तो गाइस पार्ट थ्री में 150 से लेकर 200 तक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। बाकी आप लोगों को पता है ना कि गाइस फिफ्टी से ज़्यादा ही हो जाती हैं, क्योंकि हम साथ साथ जो मिलती जुलती इन्फॉर्मेशन होती है ना क्वेश्चन से, वो भी आप लोगों के साथ मीन के शेयर करता रहता हूँ। तो गाइस आपने ये वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना, इंशाल्लाह जो भी आप लोगों को पेपर में क्वेश्चन मिलेगा ना Pak study से रिलेटेड गाइस वो आप लोगों का इस वीडियो से मीन के इस प्लेलिस्ट से कवर हो जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। So guys without any further delay let's begin. आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है 151 से स्टार्ट कर रहे हैं। Constitution of Pakistan 1973 consist of how many article. तो गाइस हमने बताना है 1973 का जो आइन है ना, जिस पर पाकिस्तान अभी भी मीन के जो नाफिज अमल में है, तो गाइस उसमें कितने आर्टिकल्स हैं। तो गाइस ये आपने याद रखना है 280 आर्टिकल्स हैं, ठीक है। गाइस आपने स्केड्यूल भी याद रखने हैं क्योंकि वो भी पूछे गए हैं पास पेपर में। गाइस सात स्केड्यूल्स हैं 1973 के आइन में, ठीक हो गया, तो ये भी आपने याद रखना है। Next guys Allama Iqbal attended how many round table conference. Guys Allama Iqbal ने जो गोल मेज कॉन्फ्रेंस जिसे हम कहते हैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को, तो गाइस कितनी गोल मेज कॉन्फ्रेंस में मीन के शमूलियत पार्टिसिपेट किया था। तो गाइस ये आपने याद रखना है टू में, मीन के दो गोल मेज कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट मीन के अटेंड की थी। Option B is the right answer. Next guys question हमारा first international female swimmer of Pakistan is. तो गाइस पाकिस्तान की जो पहली इंटरनेशनल फीमेल स्विमर हमने बताना है वो कौन है इन चार ऑप्शन में से। तो गाइस ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पास पेपर में पूछा गया कि किरण खान है, ठीक हो गया। Option A is the right answer. Next guys question हमारा which country is located in east of Pakistan. Guys हमने बताना है पाकिस्तान के ईस्ट में कौन सा कंट्री वाक़ है। तो गाइस इन चार ऑप्शन में से आपने याद रखना है पाकिस्तान के ईस्ट में है गाइस इंडिया, ठीक हो गया। बाकी आप लोगों को पता है ना कि वेस्ट में गाइस ईरान आ जाता है और गाइस नॉर्थ में चाइना आ जाता है, गाइस साउथ में आ जाता है अरेबियन सी। ये आपने चारों याद रखना है क्योंकि कई बार पास पेपर में लाजमी Pak study के पार्ट में ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर ऐड करता है। नेक्स्ट गाइस आ जाता है ग्वादर इज लोकेटेड इन। तो गाइस ग्वादर कहाँ वाक़ है। तो गाइस ये आपने याद रखना है मकरान, और गाइस ये बलोचिस्तान में है। Option D is the right answer. Next guys question है Karakoram highway constructed with the help of. ये काराकोरम हाईवे, ठीक है, ये तमीर जब की गई थी किसकी मदद से, किस कंट्री की मदद से तमीर की गई थी। तो गाइस ये आपने याद रखना है चाइना की मदद से। गाइस ये कब मीन के काराकोरम हाईवे कंप्लीट हुई थी, गाइस वो ईयर भी क्वेश्चन में पूछा गया गाइस उन्नीस सौ उनासी में, ये भी आपने ईयर याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Manora island is located in. तो गाइज ये आपने याद रखना है ये कराची में है। Option C is the right answer, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है Fatima Jinnah contested presidential election. तो गाइस जो फातिमा जिन्ना ने इलेक्शन लड़ा था, जो सदारती इलेक्शन, तो गाइस वो कब किस ईयर में लड़ा था। तो गाइस ये आपने याद रखना है उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाकी आप लोगों को पता है ना कि फातिमा जिन्ना गाइस इनका पेशा भी कई बार पूछा गया, गाइस ये एक डेंटिस्ट थी, ये भी आपने याद रखना है।
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which is longest river of Pakistan. Guys Pakistan का सबसे बड़ा दरिया, वैसे ये तो आप लोगों को मोस्टली कैंडिडेट जिन्होंने मेरी रिवर्स वाली वीडियो देखी हुई है ना, जिसमें हमने पाकिस्तान के तमाम रिवर्स को एक वीडियो में कवर किया हुआ है। तो गाइस इंडस रिवर पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया है। Option B is the right answer. Next guys question है the major export of Pakistan is. तो गाइस पाकिस्तान की जो सबसे ज़्यादा बरामदा आता है तो गाइस याद रखना है cotton. Option A is the right answer. Next guys question हमारा Indus water treaty was sign during the regime of. Guys Indus water treaty जिसे हम सिंध तास माहदा भी कहते हैं, तो मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा क्योंकि ये तो मैंने लेक्चर्स में इसको भी कवर किया हुआ है। तो गाइज ये किसके दौरे हुकूमत में मीन के ये माहदा साइन हुआ था? तो गाइज ये आपने मैंने बताया हुआ है अयूब खान के, ठीक हो गया। Option B is the right answer. Pakistan की तरफ से जो गाइज ये आपने ये भी वैसे याद रखना है, अयूब खान उस वक्त प्रेसिडेंट थे, प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, मीन के सदर थे। और गाइज जो इंडिया के थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। माहदा कहाँ हुआ था? कराची में हुआ था। और कब हुआ था? 1960 में हुआ था। ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपने याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनसे रिलेटेड बनते हैं। नेक्स्ट गाइस आ जाता है which city is famous for handicraft and glaze pottery. तो गाइस कौन सा सिटी है पाकिस्तान का जो इनके हाथ से बनी हुई चीज़ों, देन गाइस आ जाता है चमकदार जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं ना गाइस, वो कौन सा सिटी मीन के मशहूर है? तो गाइस आपने याद रखना, मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा जिसका मुल्तान के साथ स्पेशली ताल्लुक है, तो गाइस मुल्तान है मशहूर, ठीक हो गया। Option is the right answer. Next guys question है Pakistan has a coast line of. Guys Pakistan की हमने कोस्ट लाइन, कोस्ट लाइन आप लोगों को पता है ना कि साहिली पट्टी को कहते हैं। तो गाइस कितनी लेंथ है? तो गाइस याद रखिएगा 650 माइल। गाइस अगर किलोमीटर में बात हो तो गाइस 1300 किलोमीटर है इसकी लेंथ, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस आ जाता है the dominant source of employment in Pakistan is. तो गाइस पाकिस्तान में जो ज़्यादा मीन के रोज़गार के मौके जिससे मीन के क्रिएट होते हैं, तो गाइस वो आपने याद रखना है एग्रीकल्चर सेक्टर है, ठीक हो गया। Option is the right answer. Question कई बार पास पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट गाइस आ जाता है the total number of seats in the senate of Pakistan is. तो गाइस हमने बताना है सेनेट, गाइस सेनेट आप लोगों को पता है ना जिसे हम upper house of the Pakistan भी कहते हैं। तो गाइस उसमें कितने टोटल नंबर ऑफ सीट्स होती हैं? तो गाइस आपने याद रखना है वन जीरो जीरो मीन के वन हंड्रेड। पहले गाइस वन जीरो फोर होती थी, लेकिन गाइस अब जो न्यू है ना वो आपने वन हंड्रेड याद रखनी है। Option B is the right answer. Next guys question है the second highest mountain peak in the world Godwin Austen is located in which country. इस दुनिया की आप लोगों को पता ना सबसे जो पहली बड़ी मीन के चोटी है वो माउंट एवरेस्ट है, लेकिन गाइस दूसरी कौन सी आप लोगों को पता ना वो पाकिस्तान में है। तो गाइस जिसका नाम है केटू, उसका जो दूसरा नाम है ना गाइस वो गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, ये भी कई बार पास पेपर में पूछा गया। गाइस वर्ल्ड के अकॉर्डिंग दूसरे नंबर पर है और गाइस पाकिस्तान में सबसे बड़ी मीन की चोटी है, ये भी आपने याद रखना है। और ये कहाँ है गाइस पाकिस्तान में, ये तो आपको बता ही दिया। Option B is the right answer. Next guys question है which one of the following leaders took part in the presidential election. तो गाइज हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है कि किस लीडर ने इनके प्रेसिडेंशियल जो सदारती इलेक्शन हुआ था ना ये हिस्सा लिया था। तो गाइज ये आपने याद रखना है वो है फातिमा जिन्ना। ये तो मैंने अभी आपको रिसेंटली जो क्वेश्चन गुजरा है तो गाइज उसमें भी बताया, ठीक हो गया। तो गाइज ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने ये याद रखना है। और ये गाइज कब हुआ था? उन्नीस में। किसके अगेंस्ट? अयूब खान के अगेंस्ट। ठीक हो गया। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, when was the first session of first constitution assembly of Pakistan held? Guys Pakistan की जो सबसे पहली मीन के कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी ना गाइस, उसका जो सेशन हुआ था हमने वो डेट बतानी है। गाइस ये भी क्वेश्चन कई बार पास पेपर में पूछा गया। टेन अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ये आपने याद रखना है। Option A is the right answer. Next guys question हमारा, the Indian National Congress was founded by. तो गाइस इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद में इनके किसने रखी थी? तो गाइस ये आपने याद रखना है ए ओ ह्यूम ने। ठीक हो गया। और गाइज ये आपने ईयर भी याद रखना है, अठारह सौ पचासी में रखी थी, ये भी आपने ईयर भी याद रखना है, ये भी पूछा गया है। नेक्स्ट गाइज आ जाता है, which party was absent from the third round table conference. Guys हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है वो कौन सी पार्टी थी जो गोल मेज कॉन्फ्रेंस, गाइज जो तीसरी गोल मेज कॉन्फ्रेंस है ना उसमें मीन के एब्सेंट थी, गैर हाजिर थी, नहीं पार्टिसिपेट कर पाई थी। तो गाइज वो थी Indian National Congress and Gandhi भी से कहा जाता है। ठीक हो गया, option B is the right answer. Guys अगर वीडियो को समझ आ रही है, वीडियो से नॉलेज मिल रहा है ना, तो लाजमी आपने कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। गाइज मैं आपको हर वीडियो में ये बात कहता हूँ कि मुझे आपके कमेंट से ही नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। ठीक होगा। देखिए गाइज मैं आपसे कोई फीस कोई चार्जेस तो वसूल नहीं करता। ऑनलाइन कोई भी टीचर है ना तो गाइज वो नहीं यूट्यूब पर कोई भी चार्जेस वसूल करता, सिर्फ गाइज जो चार्जेस होते हैं ना वो आपके अच्छे कमेंट्स ही होते हैं। तो गाइज आप कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक दिया कि नहीं, जैसी भी आपको वीडियो लगती है, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ठीक हो गया। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा, when was the Liaquat Ali Khan assassinated in Rawalpindi. Guys हमने बताना है कि जो लियाकत अली, आप लोगों को पता है ना पाकिस्तान के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे गाइस वो लियाकत अली खान थे, ये भी आपने याद रखना है। गाइस इनका जो कत्ल हुआ था गाइस वो रावलपिंडी में हुआ था, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस कब हुआ था, मीन के किस डेट में हुआ था और किस ईयर में हुआ था गाइस वो आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन कई बार पास पेपर में पूछा गया। गाइस सोलह नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था, ये आपने याद रखना है। Option C is the right answer. Next guys question है, which one of the following areas in Pakistan is known for the largest iron ore deposits. Guys हमने बताना है कि पाकिस्तान का वो कौन सा एरिया है जो सबसे ज़्यादा मीन के आयरन की धातुओं से माला माल है। तो गाइस आपने याद रखना है काला बाग। ठीक होगा, option A is the right answer. और गाइस ये पंजाब में। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, who design the national flag of Pakistan. तो गाइस पाकिस्तान का जो कौमी परचम था ना किसने डिजाइन किया था, हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है। तो गाइस करेक्ट आंसर बनता है अमीरुद्दीन कुदवाई। ठीक होगा, ये क्वेश्चन भी कई बार पास पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, the first nuclear power plant of Pakistan was constructed in. Guys Pakistan का जो पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट था ना गाइस वो कहाँ तमीर किया गया था? तो गाइस ये तो मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा गाइस कराची में। ठीक हो गया। और गाइस ये किस कंट्री की मदद से मीन के तमीर किया गया था ये भी आपने याद रखना है, क्वेश्चन में पूछा गया है, कनाडा की मदद से। ठीक हो गया। नेक्स्ट गाइस आ जाता है article six of the nineteen hundred seventy three constitution deal with. Guys question में ये पूछ रहा है उन्नीस सौ तिहत्तर का जो आइन है ना उसका जो आर्टिकल सिक्स है वो किस चीज़ को इन चार ऑप्शन में से डील करता है। तो गाइस आपने याद रखना है हाई ट्रीजन मीन के जो आला गद्दारी के केसेस होते हैं ना गाइस उनको डील किया जाता है आर्टिकल सिक्स में। ठीक हो गया, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनता है। ठीक है, नेक्स्ट गाइस आ जाता है the war of independence eighteen hundred fifty seven was started from. तो गाइज आप लोगों को पता है ना जो जंग आज़ादी मीन के वार ऑफ इंडिपेंडेंस के नाम से मशहूर है, तो गाइज अठारह सौ सत्तावन मीन के हुई थी। तो गाइज ये कहाँ से स्टार्ट हुई थी? गाइज आपने ये याद रखना है मेरठ। गाइज ये उत्तर प्रदेश इंडिया में मीन के इलाका है, उसका नाम है मेरठ, ये आपने नाम याद रखना है।
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है the proposed Kalabagh Dam is to be built on river. तो गाइस कालाबाग डैम किस दरिया पर बनाने की मीन के तजवीज़ पेश की गई है? तो गाइस ये आपने याद रखना है इंडस रिवर, दरिया सिंध पर, ठीक हो गया। ये वैसे हमने रिवर सिस्टम वाली जो वीडियो उसमें भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है on 28 May 1998 Pakistan carried out its first nuclear test, in which province was the test conducted. Guys आप लोगों को पता है अट्ठाईस मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को पाकिस्तान ने अपने पहले जो एटमी धमाके किए थे, तो गाइज वो किस मीन के पाकिस्तान ने सूबे में किए थे, हमने ये बताना है, ठीक होगा। तो गाइज ये मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा बलोचिस्तान में चागी के मुकाम पर, ठीक होगा। आपने उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर भी नाम याद रखना है गाइज, वो थे नवाज शरीफ, ठीक होगा। ये भी क्वेश्चन में कई बार पास पेपर में पूछा गया। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन है in what year did the Gandhi Jinnah talks take place. तो गाइज जो गांधी की क्विट इंडिया मूवमेंट थी, तो गाइज वो कब मीन के टेक प्लेस हुई थी, गाइज वो आपने ईयर याद रखना है 1944 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है in which agreement the ceasefire line in Kashmir was name as line of control. इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है ये जो एग्रीमेंट था ना सीज फायर लाइन, जिसे हम लाइन ऑफ कंट्रोल भी इनके कहा जाता है, तो गाइस ये एग्रीमेंट किस में हुआ था, किस एग्रीमेंट में हुआ? तो गाइस वो शिमला एग्रीमेंट में हुआ था। गाइस वो आपने ईयर याद भी रखना है क्योंकि क्वेश्चन कई बार पास पेपर में पूछा गया है, यकम जनवरी उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, ठीक हो गया। Option B is the right answer. Next guys question हमारा Pakistan steel mill was constructed in the region of. तो गाइस जो पाकिस्तान की जो स्टील मिल थी कब मीन के बनाई गई थी, किसके रीजन में, मीन के किसके दौरे हुकूमत में? तो गाइस आपने याद रखना है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में। तो गाइस आपने वो ईयर भी याद रखना है कब मीन के इसका इफ्तिताह किया गया था गाइस उन्नीस सौ पचासी में, ठीक हो गया। फर्दर गाइस एक और क्वेश्चन बनता है पाकिस्तान स्टील मिल से रिलेटेड, गाइस ये किस कंट्री के ताउन से मीन के बनाई गई थी? गाइस वो रशिया के ताउन से, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट गाइस आ जाता है identify the area which separate Pakistan from Tajikistan. इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि हमने उस एरिया को आइडेंटिफाई करना है जो पाकिस्तान और ताजिकिस्तान को सेपरेट करता है। तो गाइस आपने याद रखना है वखान, ठीक होगा। Option C is the right answer. Next guys question हमारा the tributaries of the Indus river converge to their confluence with the Indus at. Guys question में ये पूछ रहा है कि जितने भी जो पाकिस्तान में दरिया है ना गाइस वो ना इंडस रिवर में फॉल करते हैं इकट्ठे, गाइस वो किस पॉइंट पर मिल के मिलते हैं, हमने उस पॉइंट का नाम बताना है। तो गाइस वो आपने याद रखना है, वो कई बार क्वेश्चन में पूछा गया गाइस वो मिठन कोट के मुकाम पर आकर मिलते हैं, मिल के आकर गिरते हैं इंडस रिवर में, ठीक हो गया। Option A is the right answer. Next guys question है when was the state of Swat included in Pakistan. Guys Swat की जो स्टेट है ना पाकिस्तान में कब मीन के शामिल हुई थी? तो गाइस आपने वो ईयर याद रखना है उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा Parachinar is the main town of. तो गाइस ये खुरम एजेंसी का मीन के एक मेन कस्बा जाना जाता है। और गाइस ये कहाँ है, कौन से प्रोविंस में है? गाइस केपीके में है, ठीक है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा Umar Marvi is a folk story of. तो गाइस ये वैसे काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट जो सिंध से बिलोंग करते हैं ना तो उनको पता होगा गाइस ये उमर मारवी की स्टोरी।
थोड़ा सा ब्रीफली बताना चाहता हूँ क्योंकि आपको ऐसी रट्टा तो नहीं ना लगाना। तो गाइस ये जो मारवी थे ना, ये एक खतून थी थरपारकर में गाइस एक गाँव है मलीर की रहने वाली, ठीक हो गया। ये काफ़ी ज़्यादा मीन के इसकी लव स्टोरी है, इसे सिंध की सबसे बहादुर खतून भी माना जाता है आज के दौर में भी, ठीक हो गया। तो गाइस ये मारवी एक खतून थी, थरपारकर के एक गाँव मलीर में रहती थी। तो गाइस इसकी स्टोरी ऐसे है मीन के इसकी ना मंगनी हो गई, इसके अपने रिश्तेदार थी, उसका नाम था खेत, ठीक हुआ। तो उसके साथ इसकी मंगनी हुई। तो गाइस फर्दर उसके गांव में ना और भी जो एक शख्स था मीन के वो भी उसको लाइक करता था, मीन के पसंद करता था। ये जो मारवी थी ना ये काफ़ी ज़्यादा मीन के हसीन जमील थी उस वक्त के दौर में। तो गाइस जो इसको पसंद करना शुरू मीन के करता था ना वो बंदा, तो गाइस उसने ना मारवी को प्रपोज़ किया कि मैं आपको पसंद करता हूँ, आप मुझसे शादी कर लें, लेकिन गाइस ये नहीं मानी। तो गाइस ये जो दूसरा लड़का था ना, तो गाइस उसने क्या किया, उस वक्त के जो उस हुक्मरान था ना, वक्त के हुक्मरान, उसका नाम था उमर सोमरू। तो गाइस वो उसके दरबार में गया और जाकर कहा कि मीन के सारा अपना किस्सा बताया कि मैं फ़लाँ इस मीन के लड़की मुझे पसंद आई। तो गाइस उसने जब सुना ना उस लड़की के बारे में बादशाह सलामत ने, तो बादशाह ने खुद भी मीन के उसको देखना चाहा, किसको, मारवी को। फर्दर गाइस बादशाह खुद इसको देखने इसके गाँव में आया। जब बादशाह इसके गाँव में आया ना, ये ना कुएँ में पानी भर रही थी। तो गाइस बादशाह ने जब इसको पहली बार देखा, गाइस बादशाह खुद मीन के इसका आशिक हो गया, ठीक हो गया। तो बादशाह ने इसे काफ़ी ज़्यादा लालच दी कि आप मेरे से शादी कर लें, सोने जवाहरात जो भी उस वक्त में के चलता था, तो काफ़ी ज़्यादा लालच दी, लेकिन एटलीस्ट नहीं मानी। तो बादशाह सलामत ने की क्या, इसको अपने साथ ले गया और गाइस इसको ना जेल में जाकर बंद कर दिया। रोज़ाना मीन के इसको मनाने की कोशिश करता कि आप मेरे से शादी कर लें, ठीक है, लेकिन गाइस वो नहीं मानती। गाइस किस्सा मुख्तसर, बादशाह ने ना एक साल बाद इसको जैसे मीन के लेकर आए थे ना वैसे ही छोड़ दिया, कोई भी जुल्म ज़्यादती मीन के इसके साथ नहीं की, ठीक हो गया। तो गाइस जब ये गाँव में वापस गई ना, तो गाँव वालों ने, ज़ाहिर सी बात है एक साल अरसा वो एक बादशाह की कोठरी में गुजार के आई थी, तो गाइस जैसे वैसे गई थी वैसी ही आ गई थी, लेकिन गांव वाले के माइंड में जिन्हों के मुख्तलिफ लोगों के शकूक व शुबात थे कि इस पर ज़मीन के दब्बा लग चुका है। तो गाइस आखिरकार इसकी शादी हो जाती है, जिसके साथ इसकी मंगनी होती है, मीन के इसका जो रिश्तेदारी होता है। तो गाइस जिस रात, पहली रात ये कमरे में बैठी होती है, अपने मियाँ का वेट कर रही होती है। तो गाइस ये बातों बातों में इनको सोच रही होती है कि मियाँ ने आते ही मेरे अगर वो वाला सवाल कर दिया जो गाँव वाले सोच रहे होते हैं, मीन कि अपनी इज्जत के बारे में ये, तो गाइस ये इतना ज़्यादा सोचती है, इतना ज़्यादा परेशान होती है, आखिरकार वो उसी रात ही फौत हो जाती है। तो गाइस ये इसकी मीन के थोड़ा सा मैंने आपको ब्रीफली बताया ये स्टोरी है। तो गाइस आज भी ना, आज भी इसको सिंध में एक बहादुर खतून के नाम से इनके जाना जाता है। तो मोस्टली कैंडिडेट्स को पता होगा जो स्पेशली सिंध से बिलोंग करते हैं। तो गाइस मैंने कोशिश किया कि आपको थोड़ा सा ब्रीफली बता दिया जाए ताकि आप लोगों को ऐसे ही मीन के रट्टा तो नहीं लगाना। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ब्रीफली थोड़ी सी स्टोरी पता चल चुका होगा। गाइस मैं एक ना सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा बहुत जल्द अपने चैनल पर इससे रिलेटेड तीन से चार मिनट की, ठीक हो गया। नेक्स्ट इस क्वेश्चन हमारा, who was convicted in Rawalpindi conspiracy case in 1951। तो गाइज आपने याद रखना, ये वैसे उर्दू में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया। गाइज फैज़ अहमद फैज़ थे, ये ना रावलपिंडी में शकूक व शुबात की बुनियाद पर इन्हें सज़ा मीन के हुई थी, ठीक हो गया। तो गाइज वो थे फैज़ अहमद फैज़, कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। ये उर्दू में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक हो गया।
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा Khuzdar and Kalat districts are in. तो गाइस ये आपने याद रखना है, ये बलोचिस्तान में आते हैं डिस्ट्रिक्ट, ठीक होगा। Option D is the right answer. Next guys question हमारा the ruling Muslim dynasty of Indian from 1320 to 1414 AD was. तो गाइज आपने ये याद रखना है 1320 से लेकर 1414 एडी की गाइज तुगलक डायनेस्टी कहलाता है, ये आपने याद रखना है। Option C is the right answer. Next guys question हमारा Warsak dam has been built on the river of. तो गाइज ये काबुल रिवर पर बना हुआ है, ये आपने याद रखना। और पाकिस्तान का जो सबसे पहला डैम है गाइज वो भी वारसक डैम है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा which of the following provisions is a part of the objective resolution. Guys हमने बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन गाइस जिसे हम करारदाद पाकिस्तान भी कहते हैं, तो गाइस कौन सा मीन के जो मेन प्रोविजन था इन चार ऑप्शन में से, तो गाइस ये आपने याद रखना है फंडामेंटल राइट्स ऑफ मिनॉरिटीज़ की बात की गई थी। Option A is the right answer. Next guys question हमारा the famous Qissa Khwani Bazaar is located in. तो गाइस इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है जो मशहूर किस्सा ख्वानी बाज़ार है ना गाइस वो पाकिस्तान के किस सिटी में है, तो गाइस वो है पेशावर में। Option D is the right answer. Next guys question हमारा only that person can be appointed as attorney general of Pakistan who is eligible for appointment is. तो गाइज ये आपने याद रखना है जज ऑफ द जो सुप्रीम कोर्ट है ना वही अपॉइंट कर सकता है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को। ये भी कई बार पास पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है। Option C is the right answer. Next guys question है the constitution of 1973 came into force on. तो गाइज कब बना था 1973 का आइन? गाइज ये आपने याद रखना है, मीन के नाफिजुल अमल में कब लाया गया था, तो गाइज वो था 14 अगस्त 1973 को। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन हमारा when National Assembly and Senate are referred together they are term as. Guys आप लोगों को पता है ना कि नेशनल असेंबली या जो सेनेट, गाइज नेशनल असेंबली जिसे हम लोअर हाउस पाकिस्तान भी कहते हैं और सेनेट जिसे हम अपर हाउस ऑफ पाकिस्तान भी कहते हैं, तो गाइज जब इनको इकट्ठा मिलाकर पढ़ा जाता है तो गाइज उसे मजलिस शूरा मीन के पार्लियामेंट भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पास पेपर में पूछा गया और ये आपने लाजमी याद रखना, नेशनल असेंबली को lower house of the Pakistan और सेनेट को guys upper house of the Pakistan भी कहते हैं, ये आपने ये भी लाजमी याद रखना है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन हमारा when state of Kalat acceded to Pakistan. तो गाइस ये जो स्टेट ऑफ कलात थी ना इसने पाकिस्तान को कब तस्लीम किया था, ये क्वेश्चन भी कई बार पास पेपर में पूछा गया है। Option B is the right answer. Next guys question है प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड बाय। तो गाइस प्रेसिडेंट है ना ये मुंतखब होता है नेशनल असेंबली, सेनेट से भी और प्रोविंशियल असेंबली मीन के तीनों से ही, ऑल ऑफ द अबव मीन के option D is the right answer. Next guys question हमारा when Communist Party has ban in Pakistan. तो गाइस ये जो कम्युनिस्ट पार्टी थी ना इसको पाकिस्तान में कब बैन किया गया था, तो गाइस वो ईयर आपने याद रखना है 1954 में। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है which article of 1973 constitution is related to secret ballot. Guys एक चीज़ नोट कीजिएगा, हम 1973 के अभी वैसे जैसे आप लोगों को पता है ना कि हमने 1956 को भी कंप्लीटली जो जो क्वेश्चन बनते थे वो कवर किए हुए हैं। फर्दर गाइस 1962 का कवर करेंगे। नेक्स्ट गाइस उन्नीस का भी कवर करेंगे। तो गाइस आप लोगों को पता नहीं कि आर्टिकल से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। तो गाइस जो जो बनते हैं ना, तो इसको हम सेपरेट वीडियो में भी कवर करेंगे। इसमें में ये पूछ रहा है उन्नीस सौ तिहत्तर का जो आइन है ना गाइस, उसमें जो सीक्रेट बैलेट है ना गाइस, वो किस आर्टिकल में उसको डील किया जाता है। तो गाइस ये आपने याद रखना है आर्टिकल 226 में। Option B is the right answer. अभी मैंने जैसे आपको कहा है ना कि हम उन्नीस सौ तिहत्तर के जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आ जाते हैं ना, उसको भी गाइस सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे। तो आपने बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप लोगों को पता नहीं कि मैं डेली लेक्चर्स भी अपलोड कर रहा हूँ और साथ साथ आप लोगों को प्रैक्टिस भी करवा रहा हूँ। नेक्स्ट गाइस, और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हु फाउंडेड जमात इस्लामी। तो गाइस ये आपने याद रखना है सैयद अब्दुल अल मौदूदी, ठीक होगा, इसने भी इनके बुनियाद रखी थी जमात इस्लामी। ये भी कई बार पास पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है। तो गाइस ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ 150 से लेकर 200 तक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर भी अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, भाई आपका लाजमी जवाब देगा। सो गाइस आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नुज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।